हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों कमेंट सेक्शन में हमारे सब्सक्राइबर मोहित मंडल ने हमसे एक सवाल पूछा कि पहले भिलाई में 50 से ज़्यादा WAP-7 थे, अभी सिर्फ 11 हैं। तो इससे एक और बहुत बड़ा क्वेश्चन निकल के सामने आता है कि भाई वक्त आगे बढ़ने के साथ साथ भारतीय रेलवे में WAP-7 Locomotive की संख्या कम क्यों होती जा रही है। ये तो बहुत ही अच्छा लोकोमोटिव है पैसेंजर क्लास में। भारतीय रेलवे की राजधानी और शताब्दी हो, प्रीमियम क्लास ट्रेनें हो, उन सभी को जो है WAP-7 जो है लेकर के चलता है। तो ये इनकी संख्या कम क्यों होती जा रही है, आज की वीडियो में जो है चर्चा करते हैं। देखो दोस्तों, अगर हम भारतीय रेलवे के पिछले 4-5 साल देखें तो वो 100% इलेक्ट्रिफिकेशन के ऊपर ना बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि हर रूट को इलेक्ट्रीफाइड करो, हर रूट को इलेक्ट्रीफाइड करो, नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन के ऊपर हम आएंगे, डीजल इंजन्स को कम करेंगे, ठीक है। अब जाहिर सी बात है, अगर आप रूट इलेक्ट्रीफाइड करोगे तो आपको ज़्यादा WAP-7 चाहिए होंगे, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन ऑफ WAP-7 चाहिए होंगे। इन्होंने क्या करा, अभी अगर आप विकिपीडिया वगैरह पे भी देखेंगे तो आपको लगभग 1400 के आसपास ही WAP-7 जो है देखने को मिलेंगे, जो कि भारतीय रेलवे एक्ट के हिसाब से, उसके सारे जोन्स वगैरह के हिसाब से बहुत जो है कम है। और दोस्तों इन्हीं सब के बीच में आ जाती है हमारी Vande Bharat Express. और Vande Bharat Express जो है आपकी काफ़ी ज़्यादा फेमस होने लग गई थी, लोगों को जो है पसंद आने लगी थी बहुत ज़्यादा। तो भारतीय रेलवे ने क्या सोचा कि वंदे भारत को एक्सपेंड करते हैं, वंदे भारत को लाइमलाइट में लाते हैं। और इसको लाइमलाइट के चक्कर में आने में हुआ क्या, इन्होंने WAP-7 की जो है प्रोडक्शन बंद कर दी। अब दो चीज़ें एक साथ चल रही थी, आप लगातार वंदे भारत के ऊपर प्रेशर फोर्स कर रहे थे, वंदे भारत को जो है लाइमलाइट में ला रहे थे और अपने रूट्स को इलेक्ट्रीफाइड भी करे जा रहे थे। हर जगह तो वंदे भारत चल नहीं सकती भाई, प्रोडक्शन तो इतनी तेज़ नहीं कर पा रहे आप वंदे भारत का भी, तो आप इलेक्ट्रीफाइड ट्रेनें चला रहे हो। अब हर जगह इलेक्ट्रीफाइड ट्रेनें आप चला नहीं सकते क्योंकि आपके पास लोकोमोटिव नहीं है उतने, WAP-7 की आपने प्रोडक्शन बंद कर रखी है। तो जो limited production of WAP-7 था, एग्जाम्पल समझो कि अगर नॉर्दर्न रेलवे 500 WAP-7 होल्ड करके बैठा है, एग्जाम्पल है, ठीक है। अब उसके आसपास के जो जगहें हैं, डिविजन्स हैं, वहाँ या अलग-अलग जो जोन्स हैं वो इलेक्ट्रीफाइड होते जा रहे हैं। नॉर्दर्न रेलवे से ही WAP-7 निकाल करके अलग-अलग जोन्स में जो है भेजे जाएंगे वहाँ के रूटों को इलेक्ट्रीफाइड पे चलाने के लिए, मतलब उस जोन में से जो है WAP-7 को कम कर दिया जाएगा। यही इस सवाल के अंदर हुआ है, जहाँ ये बता रहा है कि भिलाई में पहले 50 प्लस WAP-7 थे, अब सिर्फ 11 हैं, क्योंकि इसके आसपास के जहाँ जोनों में जहाँ जहाँ जरूरत पड़ी होगी वो इलेक्ट्रिफिकेशन में आ गए होंगे, वहाँ पे मेन लाइन ट्रेनें जो है पहुँचनी स्टार्ट हो गई होंगी। तो भिलाई की WAP-7 विड्रॉ करके उन अलग-अलग जोन्स को दे दिए गए। अगर रेलवे कहीं ना कहीं इसको काउंटर करना चाहता है तो रेलवे को first of all WAP-7 की प्रोडक्शन को वापस स्टार्ट करना पड़ेगा। एंड CLW इसके लिए बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, क्योंकि WAG9 की प्रोडक्शन में उन लोगों को महारत हासिल है और WAG9 और WAP-7 आपस में बहुत सिमिलर लोकोमोटिव है, सेम बॉडी शेयर करते हैं, गियर रेशियो का एक मेजर जो है डिफरेंस है इनके अंदर। तो CLW मेरे हिसाब से WAP-7 को बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी से जो है प्रोड्यूस कर सकता है। इसके अलावा उसके जो BLW हैं, मतलब बनारस लोकोमोटिव वर्क्स हैं, उनको भी जो है और ज़्यादा प्रोडक्शन पे जो है जाना चाहिए।
ठीक है, तो ये जो है कारण है आपका जिसके कारण आपका WAP-7 Locomotive जो है कम दिखाई दे रहा है। और इसी कारण से मेरी दो video के कॉन्टिन्यूशन आपको जो है समझ में आएंगे। ठीक है, एक कि पैसेंजर ट्रेन में WAG9 Locomotive क्यों लगाया जा रहा है, इसको समझने के बाद अगर आप उन, उस video को देखोगे तो वो आपको अच्छे समझ में आएगी क्योंकि उसकी बहुत बैक ऑफ the story है। और उसी के साथ साथ कि मेन लाइन डीजल जो ट्रेन है उसमें डीजल लोकोमोटिव क्यों लगाया जा रहा है वो, तो ये दोनों जो वजह हैं वो कहीं ना कहीं इससे जनरेट हुई हैं। ठीक है, इस video से आप समझ लो कि ये video बिगिनिंग है, उसके बाद पार्ट टू पार्ट थ्री जो है वो दोनों वीडियोज़ हैं। आप लोगों को क्या लगता है आप कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा। इस video में फिलहाल इतना रखते हैं, बाकी क्या और देखना चाहेंगे मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा। और कोई भी शिकायत या सुझाव हो तो उसके लिए Instagram पे मैं अवेलेबल हूँ, वहाँ मैं आपको मिल जाऊँगा, प्लीज़ जो है आकर के कर देना।